भारत के खिलाफ अपने नापाक मकसद को अंजाम देने के लिए विदेश में मौजूद तमाम खालिस्तानी संगठन एक हो गए हैं। सभी एक प्लेटफॉर्म पर आकर भारतीय खुफिया और सुरक्षा एजेंसियों के लिए कड़ी चुनौती बनते जा रहे हैं। हाल ही में केंद्रीय खुफिया एजेंसी को मिले इनपुट के आधार पर जानकारी मिली है कि जिस तरह से भारतीय सुरक्षा एजेंसियों ने विदेशी कूटनीति की मदद से सरहद पार बैठे खालिस्तानी आतंकियों पर नकेल कसी है, उससे बिलबिलाए सभी आतंकी एक साथ मिलकर घाटी और खासतौर से पंजाब को टारगेट कर सकते हैं। नमस्कार, मैं हूं देवेश यादव और आप देख रहे हैं टीवी नाइन। दरअसल इन दिनों छह देशों में नौ खालिस्तानी आतंकी संगठन सक्रिय हैं, जिनका मकसद है पंजाब और भारत के अलग-अलग शहरों में तबाही मचाना। भारतीय खुफिया एजेंसियों की माने तो इनमें से तीन खालिस्तानी आतंकी संगठन khalistan जिंदाबाद फोर्स, जिसका नेतृत्व रंजीत सिंह नीटा, बब्बर खालसा इंटरनेशनल जिसकी कमान पाकिस्तान में मौजूद बाधवा सिंह और तीसरी khalistan कमांडो फोर्स जिसे परमजीत सिंह पंजवाड़ लीड कर रहा है। तीनों संगठन ISI के इशारे पर काम कर रहे हैं। इन्हीं तीनों आतंकी संगठनों ने सिख फॉर जस्टिस के चीफ gurpatwant singh pannun, अर्शदीप डल्ला, गोल्डी बराड़, लखवीर सिंह और हरविंदर सिंह रिंदा को इस साजिश के लिए डोरे डाले थे। इसके बाद आतंकी संगठन khalistan लिबरेशन फोर्स भी इसी नए गुट का हिस्सा बन चुका है। उधर कनाडा में गैंगस्टर से आतंकी बने सुखदूल सिंह सुक्खा दुनेके की हत्या के बाद भारत के सख्त रवैये को देखते हुए कनाडा को बेस बनाकर बैठे लखवीर सिंह लांडा के पाकिस्तान, अर्शदीप डल्ला के यूएस, गोल्डी बराड़ के भी यूएस फरार होने की खबर है, जहां पहले से सिख फॉर जस्टिस का चीफ पन्नू मौजूद है। इसके अलावा खबर यह भी है कि रमनदीप उर्फ रमन जज, गगनदीप उर्फ गगना हथुर और चरणजीत सिंह उर्फ रिंकू बेहला ने भी कनाडा छोड़कर अपना ठिकाना बदल लिया है। वहीं हाल ही में ब्रिटेन के प्रधानमंत्री ऋषि सुनक के भारत दौरे से लौटने के बाद यूके में मौजूद खालिस्तानी आतंकियों पर शिकंजा कसा गया, जिसके बाद वहां से भी कुछ खालिस्तानी आतंकियों ने यूएस को अपना बेस बना लिया है। इधर दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने भी एक खुफिया इनपुट के आधार पर कश्मीरी गेट बस अड्डे से मलिक सिंह नाम के खालिस्तानी समर्थक को गिरफ्तार किया है। जांच में सामने आया है कि पकड़ा गया मलिक सिंह सीधे सिख फॉर जस्टिस के चीफ पन्नू के संपर्क में था और क्रिकेट वर्ल्ड कप के दौरान राजधानी में किसी बड़ी साजिश को अंजाम देने की फिराक में था। साथ ही मलिक सिंह सितंबर महीने में वेस्ट दिल्ली और एयरपोर्ट पर लिखे गए देश विरोधी नारों के मामलों में भी शामिल था।
मालिक सिंह एलियस मलिक, जो कि कुरुक्षेत्रा का रहने वाला है, इसको परसों स्पेशल सेल की टीम ने कैथल से गिरफ्तार किया। 27 सितंबर को इसने ग्राफिटी बनाई थी कश्मीरी गेट थाने के एरिया में बस स्टैंड के सामने।
उसमें पर्चा दर्ज हुआ था और तकरीबन लास्ट दो महीने से हमारी मल्टीपल टीम्स इस पे लगी हुई थी, क्योंकि पिछली बार जो इन्होंने दो बार पहले भी ग्रेफिटी बनाई है, एक बार 26 जनवरी से हफ्ता पहले बनाई थी और एक बार सब्सिक्वेंटली बनाई थी, तो दोनों बार gurpatwant singh pannun के डायरेक्शंस पे वो ग्रेफिटी बनाई गई थी और क्योंकि दोनों में स्पेशल सेल ने उन लोगों को पकड़ लिया था, तो इस बार इन्होंने और ज़्यादा प्रिकॉशन इस लड़के ने लिया था।
भारत सरकार पहले ही gurpatwant singh pannun और उसके संगठन सिख फॉर जस्टिस के खिलाफ गैजेट पास कर उसे प्रतिबंधित खालिस्तानी आतंकी संगठन घोषित कर चुकी है। अब 19 नवंबर को पन्नू द्वारा जारी एक और जहरीले वीडियो को आधार बनाकर उसके और सिख फॉर जस्टिस के खिलाफ एनआईए ने यूएपीए के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया है और मकसद है कि जल्द पन्नू के काले चिट्ठे को इंटरनेशनल फोरम पर बेनकाब कर उसके ऊपर शिकंजा कसना। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।